बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम to all of my viewers. I hope that all of you are doing well with the grace of Allah Almighty सुब्हानहू तआला। सबसे पहले मैं आप तमाम व्यूअर्स को Online Learning With Owais YouTube channel पर खुश आमदीद कहता हूँ। आज की हमारी इस वीडियो का जो टॉपिक है वो PMA 147 Long Course ISSB के अंदर अपीयर होने वाले एक रिकमेंडेड कैंडिडेट का एक्सपीरियंस है। इस वाली वीडियो के अंदर रिकमेंडेड कैंडिडेट ने पार्ट वन में अपना तमाम डिप्टी के इंटरव्यू का एक्सपीरियंस जो कि ISSB में उनको हुआ, उन्होंने उसको डिटेल के साथ शेयर कर दिया है। इसके बाद जो इस वीडियो का पार्ट टू होगा उसके अंदर वही रिकमेंडेड कैंडिडेट अपना जीटीओ प्लस साइक का जो उनका ISSB का एक्सपीरियंस था उसको डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे। सो प्लीज़ stay tuned. जो रिकमेंडेड कैंडिडेट हैं उन्होंने 11 से 15 जनवरी के दरमियान मलीर कैंट के अंदर अपना ISSB दिया था। सो, अब रिकमेंडेड कैंडिडेट का एक्सपीरियंस सुनना स्टार्ट करते हैं।
अस्सलाम वालेकुम जेंटलमैन। मेरा नाम शहीर ज़फ़र है। आई वाज मैं मैंने ISSB Karachi Malir में दी थी और बैच मेरा थर्टी फर्स्ट जनवरी से फोर्थ फेब्रुअरी तक था। I was chest number five जो जौहर हॉल में होता है और I was chest number one in the GTO group जो फिर डिप्टी ग्रुप में भी जाता है। खैर मूविंग ऑन, मैं जाके बैठा, मैं अपने ग्रुप का पहला था जिसका डिप्टी का इंटरव्यू हुआ था, तो कुछ ज़्यादा डिप्टी को पता नहीं था ग्रुप के बारे में कि क्या सीन है। तो खैर मैं जाके बैठा, जब मैं बैठा तो मैं काफ़ी नर्वस था जब मैं अंदर गया, मतलब इतना मतलब <clears throat> अंदर से बॉडी लैंग्वेज से मैंने नहीं शो किया कि मुझे नर्वस हो रहा हूँ मैं या डर लग रहा है, बट मैं काफ़ी ज़्यादा अंदर से डर रहा था, मेरा हार्ट रेट बहुत ज़्यादा था, बट मैंने अपने आप को काम किया। उसको ये बात नज़र आ गई डिप्टी को, उसने मुझे रिलैक्स करने के लिए पहले बेसिक सवाल पूछे कि यार आपका नाम नाम पूछा, अब्बा का नाम पूछा, अब्बा क्या करते हैं, कहाँ रहते हो, नॉर्मल सवाल। फिर थोड़ी देर में विद इन फाइव मिनट्स उसने मैं नॉर्मल हो गया। उसके बाद फिर उसने मुझसे क्वेश्चंस पूछे। अब देखो जो क्वेश्चंस पूछे मैं वो भी बता देता हूँ और फिर मैं ये बताता हूँ कि यार किस तरह से चीज़ को हैंडल किया और कहाँ से लाया वो क्वेश्चंस। उसने मुझसे पूछा यार, मतलब उससे वो मुझसे पूछता भाई कि मैं, क्योंकि मेरा सीन ऐसा है कि मैं इंजीनियरिंग को ड्रॉप करके पीएमए जा रहा हूँ, तो सबसे पहले पूछता भाई क्यों, तो मैंने उसको बता दिया कि भाई मेरे फादर से मेरी मिस मिस कम्युनिकेशन हुई थी, अब्बा ने कुछ बोला था, मैं कुछ समझा, फिर जब अब्बा ने मुझे दोबारा बोला तो फिर मेरा, क्योंकि दिल मेरा हमेशा से था इस जगह जाने का, तो मैंने अप्लाई किया और मैं अब यहाँ बैठा हूँ। वो बात समझ आ गई उसको, कहता है ठीक है। उसके बाद कहता है यार आपका बेस्ट फ्रेंड है, मैंने कहा जी। कहता है क्या करता है, मैंने कहा सर बी कॉम कर रहा है। कहता है अच्छा, कहता है, मैंने कहा सर, कहता है यार अगर आपका बेस्ट फ्रेंड की अम्मी की तबीयत ख़राब है और सात दिन छः दिन से वो आईसीयू में, सातवें दिन आपका एग्ज़ाम है, ठीक है, अब उसको कुछ नहीं आता तो आप क्या करोगे? मैंने कहा मैंने कहा सर वो ऐसा है कि वो पहले से पढ़ ले। कहता है यार नहीं पढ़ा ना उसने। मैंने कहा अच्छा। तो कहता, मैंने कहा सर मैं उसको, मैं भी ये बोल ही रहा था कि उसने मुझे बात काटी और उसने बोला अच्छा चलो छोड़ो, ये बताओ कि तुम लोग, तुम्हें मेरा एग्ज़ाम यानी उस डिप्टी जो बंदा है उसने उसने एग्ज़ाम पेपर सेट किया है और वो उसको मिल गया, वो मुझे मिल गया, तो तुम अपना एग्ज़ाम कैसे उस, तो उसका आंसर शीट मिल गई है तुम्हें, तुम क्या करोगे? तो मैंने कहा नहीं सर मैं उसको आंसर शीट तो नहीं दूंगा। तो कहता फिर क्या? मैंने कहा सर मैं उसको इतना करा दूंगा कि वो पास हो जाए बट आंसर शीट नहीं दूंगा, ठीक है। कहता अच्छा ठीक है। मैंने कहा कि भाई <clears throat> फिर मुझसे कहता है यार आपकी वालदा की अगर जो है ना आपकी वालदा मना करते हैं। मैंने कहा सर मेरी वालदा मना क्यों करेंगी? कहते हैं यार अगर मना करते हैं माँ का दिल तो अगर, मैंने कहा सर बिल्कुल माँ का दिल ऐसा होता है, लेकिन मैंने अपनी वालदा से और अपनी वालदा वाले जिन सबसे इजाज़त ले के अप्लाई किया था, अगर वो मुझे इनिशियली मना कर देते तो फिर मैं कभी अप्लाई ना करता और फिर रेस्ट इज़ हिस्ट्री। कहता चलो ठीक है। अच्छा उसके बाद कहता है यार ये बताओ, <clears throat> फिर वो मुझसे पूछता पॉकेट वॉकेट मनी मिलती है? मैंने कहा नहीं सर पॉकेट मनी नहीं मिलती। तो कहता खर्चा कैसे निकालते हो अपना? मैंने कहा सर मैं खुद से कमाता हूँ। कहते क्या कमाते, कैसे कमा? मैंने कहा सर मैं ट्यूशन पढ़ाता हूँ। कहते कितने साल से पढ़ा रहे हो, किसको पढ़ा रहे हो? मैंने बता दिया। मैंने कहा सर चार साल से पढ़ा रहा हूँ, O level A level inter matric को पढ़ाता हूँ। कहता अच्छा। कह रहे अभी किसको पढ़ा रहे हो? मैंने कहा सर अभी एक ओ लेवल का स्टूडेंट है। कह रहे कितने कमा रहे हो? मैंने कहा सर इत, इतने कमा रहा हूँ। कहता अच्छा। कहता भाई अब कहाँ खर्च करते हो? फिर मैंने उसको ब्रेकअप में घर से लेकर गया था कि यार इस तरह इतना इतने कर लूँगा, इतना इतना बता दूंगा, इतना इतना बता दूंगा। कहता अच्छा अच्छा ये सही है। फिर मुझसे पूछता have you ever fallen in love? मैंने कहा sir apart from my mother नहीं। फिर मुझसे पूछता है कभी चीटिंग की है? मैंने कहा सर चीटिंग बताएं क्या होती है? मैंने कहा चीटिंग को एक्सप्लेन करें, मतलब अगर आप ये कह रहे हैं कि फर्रे लेकर जाना या मटीरियल तो वो नहीं किया, हाँ, लेकिन हाँ आंसर्स पूछे भी, आंसर्स बताएं भी, आंसर्स कंफर्म भी करें, ठीक है। कहता अच्छा चलो ठीक है। उसके बाद मुझे कहता है यार आपको जो है वो क्या कहते हैं, आप वज़ीरिस्तान में पोस्ट हो, आपका जो वो है सीओ, उसने कहा है यार एक जगह पे जाके वहाँ पे एक गांव में जाके सर्च मिशन करना है, सर्च ऑपरेशन है जो है ना उस चीज़ों के लिए, मतलब किसी सस्पिशियस चीज़ों के लिए। हमने ठीक है। कहता भाई आप लोग गए हो, आप कमांड कर रहे हो, आपके किसी एक जवान से एक गांव वाले को गोली लग गई है, फड्डा हुआ है और उसको गोली लग गई है और वो बंदा मर गया। अब आप तो वापस आ गए यूनिट में, लेकिन वो पूरा गांव उठ के आपके यूनिट पे आ गया। अब वो बंदा बोल रहे बंदा दो, तो क्या करो? मैंने सर मैं बंदा तो किसी सूरत नहीं दूंगा, मतलब बंदा किसी सूरत नहीं देना मैंने। कहते अच्छा। फिर कहता कि भाई अच्छा, फिर कहता फायर करना है और आपके ज़ख्मी भी हो गए। मैंने कहा नहीं सर मैं फ़ायर भी नहीं करूँ। कहता यार वो तुम्हें मार रहे हैं, वो तो अगवा कर पकड़ रहे हैं। तो मैंने कहा सर हम लोग फ़ौजी हैं। कहते यार वो चार सौ है। मैंने कहा सर वो चार सौ हैं और हम चालीस हैं, हम फिर भी उन पर भारी हैं क्योंकि हम ट्रेंड हैं, मतलब वी हम लोग ट्रेंड हैं इन चीज़ों के लिए। मैं तो कहता क्या करोगे? मैंने कहा सर कंटेन करने के और रोकने के और भी तरीके हैं, सिर्फ फड्डा करना या जाके फ़ायर खोलना या वो। मैंने कहा सर मैं हवाई फ़ायर करूँगा just to scare them off, और फिर मैं उनको जाके पकड़ूंगा विद ड्यू रिस्पेक्ट, ये बोलूँगा कि भाई आप लोग हमारे कब्ज़ा का बंदी नहीं हो, कुछ नहीं हो, आपको फुल इज्जत से रखा जाएगा और आपका जो भी किस्सा होगा, जो भी मतलब मेरी जहाँ से गलती हुई है, मैं उसको जो उसका जो जहाँ तक जो अदलिया हमारा फ़ैसला करेगी वो उस तक लेके जाना मेरी ज़िम्मेदारी है और उसको मैं वो करूँगा। और वो एक बात और कहता है मुझसे इन सबसे पहले कि मैंने मैंने सबसे बोला मैं सीओ को बताऊँ। कहता सीओ को कांटेक्ट करने की एक लाइन है, वो काट दी उन्होंने, तो फिर क्या करोगे? तो फिर उसके बाद उन्होंने उन्होंने <clears throat> मैंने और वो आगे लेकर गया। खैर तो ये हुआ, उसके बाद ये हुआ। अच्छा अब ये तो हो गया, मैंने इंटरव्यू ऑलमोस्ट यहाँ पे ख़त्म।
मेरा ऑलमोस्ट इंटरव्यू आधे घंटे का था, मुझे बोला गया मतलब ज़ाहिर सी बात है मैं आधा घंटा पूरा तो नहीं पता, उसमें बहुत सारी आगे पीछे की बातें भी थी, जो मुझसे कोई सेक्सुअल सवाल नहीं हुआ था, कोई गलत उल्टा सीधा सवाल मुझसे नहीं किया था उसने, कोई भी नहीं पूछा था, स्ट्रेट फॉरवर्ड बात है। स्मोकिंग का पूछा था, स्मोक करते हैं, मैंने कहा नहीं सर मैं नहीं करता, दोस्त करते हैं तो और भी कुछ करते हैं, हैश, मैंने कहा नहीं सर शीशा पीते हैं लेकिन हैश वैश नहीं करते, कहता ठीक है। मैंने कहा अच्छा, कहता अच्छा भाई ठीक है। मैंने कहा फिर फिर मुझ अच्छा अब यार क्या सीन है ना, देखो आपका ओ पी आई टेस्ट और आप जो फॉर्म भर रहे हो पूरा पूरा आपका इंटरव्यू उस पर मेरा हुआ था, पूरा ए टू जी। वो मुझे उस वक्त नहीं पता चला, वो जब मैं घर आ गया, मतलब मुझे मैं जब वहाँ से वापस आ गया, जब घर आ गया ना, दो बातें मुझे पता चली कि यार ये तो ओ पी आई में जो मैंने लिखा था वहाँ से आ रहा है। ये है यार मेरा ऑलमोस्ट एक्सपीरियंस। बाकी अवैस भाई की बड़ी मेहरबानी है, वो ये हम सब की मदद कर रहे हैं। उन्होंने हम मेरी भी इस अभी चैनल से काफ़ी पहले से अवैस भाई को तो मैं काफ़ी अरसे से जानता हूँ, मतलब हमने इनिशियल साथ दिए थे और तो इस वहाँ से अवैस भाई ने काफ़ी हेल्प की मेरी ख़ुद की भी। बट बाकी ये कि अल्लाह पाक उनको भी खुश रखे और उनको भी कामयाब करे। मतलब हाँ, मतलब मेरा जब ISSB था उनके डेप्टी के इंटरव्यू में कुछ बहुत सारी बातें थी जो मुझे अवैस भाई से ही पता चली थी कि यार इसको ऐसे इस तरह हैंडल करना है, इस तरह हैंडल करना है, और तो ये है। बाकी गुड लक जेंटलमैन, और अपनी तरफ से मेहनत करें, दुआएं करें, माँ बाप की दुआएं लें, अल्लाह ताला से दुआ करें, और बाकी फिर बाकी जो अल्लाह की मर्ज़ी, जो अल्लाह बेहतर करे। अस्सलाम वालेकुम।
जी व्यूअर्स वेलकम बैक. तो ये वो तमाम रिकमेंडेड कैंडिडेट के ISSB में होने वाले डिप्टी के इंटरव्यू का एक्सपीरियंस था। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, कमेंट करें, अपना और अपने इस चैनल का बहुत सारा ख्याल रखें। मिलते हैं किसी और ऐसी ही अच्छी वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।